Hello guys, welcome back to mind ted. और आज हम ले रहे हैं आपका क्लास इलेवेंथ chemistry का Chapter 3 का ये पार्ट 4। और इस पे हम आपको बताएंगे electronic configurations of elements and the periodic table. इसमें गाइस हम पूरा देखेंगे कि आपका जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है वो किस तरह से होता है और जो पीरियोडिक टेबल है उसको हम किस तरह से देख के ये बता सकते हैं कि किस एलिमेंट का क्या आपका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा। और आगे चल के हम ये भी देखेंगे कि आपका जो S block, P block, D block क्या होते हैं और किसको कहे जाते हैं। और आपको पता है कि हम आपको ये सब कुछ बताएंगे आपकी Ncert बुक से। हम आपको लाइन बाय लाइन आपको एक एक चीज़ों को समझाएंगे। यदि आप हमारी चैनल पर नहीं हैं इसलिए हम आपको जो है बता देते हैं कि हमारा पढ़ने का पढ़ाने का क्या तरीका है। तो चलिए अब यहाँ से पढ़ना शुरू करते हैं हम। तो यहाँ पे लिखा है कि in the preceding unit we have learn that an electron in an atom is characterized by a set of जो है क्या 4 क्वांटम नंबर्स। अब यहाँ पे ये जो बात आई है आपके लिए वो मोस्ट इम्पोर्टेंट है और इसको जिस जिस बच्चों ने रिवाइज कर लिया उसके लिए आसान रहेगा। क्या कि जो आपने अभी तक पढ़ा था और आपने ये भी देखा था कि क्वांटम नंबर वगैरह, और ये क्वांटम नंबर से हमने ये भी जाना था कि जो हमारे क्वांटम नंबर होते हैं वो हमको बहुत सारी डिटेल बताते हैं किसी भी एक एलिमेंट के बारे में। देखिए जो हमारी प्रीसीडिंग यूनिट थी, अब प्रीसीडिंग का मतलब होता है जो पिछली यूनिट आप जो अभी करते आ रहे हो उसमें हमने ये देखा था कि भाई जो हमारा एक एटम होता है उसके अंदर क्या होता है, इलेक्ट्रॉन होता है, और उस इलेक्ट्रॉन को हम बताते हैं किसके द्वारा कि भाई क्वांटम नंबर से, कि वहाँ पे मतलब जैसे हम बोलते हैं कि प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, और ये प्रिंसिपल क्वांटम नंबर आपसे ये बोलता था कि आपका इलेक्ट्रॉन कौन से सेल में है, पहले सेल में, दूसरे में, तीसरे में, या फिर वो कौन सी एनर्जी लेवल पे है। तो ये आपने देखा था प्रिंसिपल क्वांटम नंबर से। और ऐसे ही आपके अजीमुथल क्वांटम नंबर और इसी तरह से स्पिन क्वांटम नंबर, ये सारे क्वांटम नंबर थे आपके। लेकिन अभी उनको आपको नहीं देखना है, अभी हम जो बता रहे हैं आपको सिर्फ उतना देखिए आपका प्रिंसिपल क्वांटम नंबर क्या होता है ये आप समझ गए होंगे, आपको जो से मैंने पिछले लेक्चर बताए थे। तो यहाँ पे प्रिंसिपल क्वांटम नंबर जो कि हमको सेल बताता है किस एलिमेंट में कितने सेल होते हैं, तो वो हमारी मदद करता है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को करने में। अब यहाँ पे आगे देखिए क्या लिखा है कि जो हमारा प्रिंसिपल क्वांटम नंबर हो, जिसको हम एन से डिनोट करते हैं, define the main energy level known as shell. अब सेल आपको मैंने कई बार बता चुका हूँ, सेल क्या होता है, जिस आपके जो ऑर्बिट्स वगैरह होती हैं उनमें कुछ सेल्स बटे होते हैं, k shell, m shell, L shell. तो इस तरह से के आपके क्या होते हैं वहाँ पे सेल बटे होते हैं और उन सेल को ही हम क्या बोलते हैं, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर बोलते हैं।
और यहाँ पे क्या लिखा है कि we have also studied about the filling of जो है क्या electron into different subshell also referred to as orbitals. और आपने ये भी देख लिया है पहले कि जो हमने आपको पढ़ाया था कि हम इलेक्ट्रॉन को अफबाउ प्रिंसिपल का रूल लगा के फिल करते हैं, है ना। किसमें, एक जो आपकी ऑर्बिटल्स होती हैं उसमें, जैसे कि आपका एस में, पी में, डी में, एफ में। अब आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए बच्चों कि एस में कितने इलेक्ट्रॉन फिल करते हैं। मैं आपको पी और डी और एफ बता देता हूँ, आप मुझे कमेंट में बताइए कि हम एस में जो हैं कितने इलेक्ट्रॉन फिल करते हैं और एस में आपकी कितनी ऑर्बिटल्स होती हैं। और जो मैं आपसे कहूँ बच्चों वो आप जो है कमेंट बॉक्स में लिख दिया करो। मैं इसलिए बोलता हूँ आपसे कि जब आप लिख देते हो उसको तो आपके दिमाग में क्या होता है, एक रिकॉल हो जाता है वो चीज़, और आपको जो है ये याद रहता है कि हाँ मैंने ऐसा कमेंट बॉक्स में लिखा था इसलिए मुझे ये याद है, तो आप लिख दिया करो। तो यहाँ पे देखिए एस में क्या होता है आप मुझे बताइए, मैं आपको पी में बता रहा हूँ कि पी में जो होते हैं आपके कितनी थ्री ऑर्बिटल होती हैं, और थ्री ऑर्बिटल होने के कारण आप जानते हो जो हुंड रूल ने कहा था आपका क्या होगा कि वहाँ पे दो जो हैं आपके इलेक्ट्रॉन होंगे, इसलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा कि आपके दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे होने के कारण सिक्स इलेक्ट्रॉन जो है पी आपका अटेंड करता है। वहीं पे आपने डी में देखा था इसके पास कितनी फाइव जो है ऑर्बिटल्स होती हैं, और फाइव ऑर्बिटल्स में आपके दस इलेक्ट्रॉन इसमें आप भर सकते हो। वहीं में एफ में देखा था आपने, एफ में आपकी सेवन ऑर्बिटल होती है और सेवन में आप फोर्टीन इलेक्ट्रॉन भर सकते हो। तो इन एन एटम, अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा कि the distribution of electron into orbitals of an atom is called its जो है electronic configuration. ये बहुत ईजी लाइन है बच्चों कि जिस जो हम इलेक्ट्रॉन्स का डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं भाई, एस में कितना होगा, पी में कितना होगा, डी में कितना होगा, उसी चीज़ को हम क्या बोल देते हैं, इलेक्ट्रॉनिक आपके कॉन्फ़िगरेशन। और एक एलिमेंट्स लोकेशन, और जो एलिमेंट की लोकेशन बताने के लिए कि an elements location in the periodic table reflect the quantum numbers of the last orbital filled. हम जो है क्या करते हैं, किसी भी एलिमेंट की लोकेशन बताने के लिए उसके लास्ट जो क्वांटम नंबर है, मतलब कि जो लास्ट सेल है उसकी, उसमें जितने फिल होते हैं वो हम बताते हैं। जैसे कि मैं आपसे बोलता हूँ कि जैसे नाइट्रोजन है आपके पास, नाइट्रोजन में लास्ट में आप जानते हो फाइव इलेक्ट्रॉन फिल होते हैं, तो उनको ही हम बोलेंगे कि उसकी जो लास्ट सेल होगी या लास्ट जो उसका क्वांटम नंबर होगा, एन की वैल्यू होगी, उसमें उसके फाइव इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसलिए उसका क्या रख देते हैं हम कि उसके जो है आपके पांच आपका अलग ही दिख जाएगा आपको, हर एक का अलग रहेगा, किसी में दो, किसी में तीन, किसी में चार, तो इस तरीके से क्या होगा हर एक का यूनिक होगा ये। और देखिए एक बात यहाँ पे एक चीज़ दिमाग में लॉक कर लीजिए कि किसी भी एलिमेंट में ऐसा नहीं मिलेगा आपको कि उसमें क्या हो आपकी एक ही मतलब कि वहाँ पे आपको बैलेंस ही मिल जाए। ऐसा नहीं होगा कार्बन की जो है जैसे कि उसमें चार इलेक्ट्रॉन्स के लास्ट उसमें बच रहे हैं तो उसका ये बिल्कुल मतलब नहीं होता है कि वहाँ पे आप जो है ऑक्सीजन का भी कभी जो है चार बचे। अब ये ऐसा जब होगा जब वो क्या करे अपने दो इलेक्ट्रॉन दे दे, लेकिन एक यदि स्पेसिफिक जनरल यदि आपको रूल लेके चलना है तो वो यही है कि आपकी जो वैलेंसी होती है वो कार्बन की से चार होती है, जो है नाइट्रोजन की फाइव होती है। वो हमको कौन बताता है? क्वांटम नंबर बताता है। अब मैं आपको बच्चों एक ट्रिक भी बताऊंगा जिससे आप सिर्फ पीरियोडिक टेबल को देखोगे और आपको सारी वैलेंसी, सारे जो भी इलेक्ट्रॉन सब कुछ दिख जाएगा एक ही बार में। तो आपको मैं पहले जो अभी ये देख पढ़ लीजिए, हम पढ़ लेते हैं एनसीईआरटी बुक से, फिर आपको मैं जो है पीरियोडिक टेबल से वो सब चीज़ें भी समझाऊंगा। अब देखिए यहाँ का लिखा है कि in this section we will जो है observe a direct connection between the electronic configuration of elements and the long form of periodic table. और इस चैप्टर में बच्चों और इस हमारा जो सेक्शन है उसमें यही हम जानने की कोशिश करेंगे कि किस तरह से हमारा जो पीरियोडिक टेबल है वो डायरेक्ट लिंक होता है किससे, आपकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत इंपॉर्टेंट बच्चों, बिल्कुल पूरा देखिएगा, लास्ट तक देखिएगा, मजा आ जाएगा आपको। अब देखिए क्या लिखा है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशंस इन periods, मतलब कि जो हमारे periods होते हैं, अब periods को मैं बता दूं क्या होते हैं, कई बच्चों को कंफ्यूजन रहती है। देखिए इस तरह की हॉरिजॉन्टल आपके कुछ ऐसे करके क्या बटे रहते हैं, ये आपके कुछ, इनको मैं कॉलम भी बोल सकता हूँ, इस तरह से आपकी हॉरिजॉन्टल कॉलम्स ऐसे करके बटी हुई होती हैं बच्चों, उन्हीं को हम जो है क्या बोलते हैं, periods बोलते हैं पीरियोडिक टेबल में। इस तरह से आपका बटा हुआ होता है, जैसे आपका यहाँ पे हाइड्रोजन, उसके फिर इधर पे आप देखते हो कि हीलियम आता है, इधर पे लिथियम, बोरोन, इस तरह से आपका क्या होता है, ये पूरा एक पीरियड बताता है। इस तरह से ये हॉरिजॉन्टल कॉलम। अब यहाँ पे आपने एक और चीज़ देखी होगी, कुछ वर्टिकल कॉलम भी होती हैं और उन वर्टिकल कॉलम को हम क्या बोलते हैं, आपकी ग्रुप बोलते हैं। तो इसमें आप कंफ्यूज मत होना बिल्कुल भी कि भाई जो हमारा periods क्या है और ये, ये क्या है, आप समझ चुके हो क्या क्या होता है। अब चलिए मैं आपको बताता हूँ जो है कि the periods indicates the value of N for the outermost or valence shell. In the other word, the successive periods in the periodic table is associated with the filling of a next higher principal energy level n is equal to 1, n is equal to 2, etc. ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको समझ लो, आपको मजा आ जाएगा। इसको देखो क्या है ये कि जो आपकी periods होती हैं, periods का क्या मतलब, जैसे मैं आपको बताया था हॉरिजॉन्टल कॉलम, तो बच्चों जो हॉरिजॉन्टल कॉलम होती हैं आपकी, वो आपको बताती हैं कि उससे एलिमेंट में कितने सेल होते हैं। जैसे कि यदि मैं पहली आपकी इसकी बात करता हूँ, जैसे कि पहली इसको मैं आपको क्या करता हूँ उसी से बताता हूँ, फिर आपको और मज़ा आएगा थोड़ा। आप अब देखिए बच्चों, यहाँ पे आपको मैंने इमेज ली है, आप देखोगे कि जो आपकी periods है, जैसे कि आपका पहला, पहली periods क्या है आपकी हाइड्रोजन, तो हाइड मतलब कि पहली periods में हाइड्रोजन एलिमेंट है, तो ये पहली जो पीरियड है उसमें आपको देखने को मिल रहा होगा कि हाइड्रोजन के पास सिर्फ और सिर्फ एक सेल होता है, है ना, एन की वैल्यू उसके पास वन होती है। जैसे ही आप दूसरे पे जाओगे आपके पास एन की वैल्यू टू हो जाएगी, मतलब कि लिथियम से लेके बेरिलियम, बेरियम से बोरोन, कार्बन, नाइट्रोजन, इन सभी के पास दो सेल पाया जाएगा, मतलब एन की वैल्यू यहाँ पे टू होगी। वहीं पे जैसे ही आप और नीचे जाओगे, जैसे आप किस पे आओगे, थर्ड आपकी किस पे जाओगे, एन की वैल्यू यहाँ पे थ्री हो जाएगी, मतलब कि जो थर्ड आपकी periods रहेगा वो आपको एन की वैल्यू क्या बताएगा, थ्री बताएगा, जिसका कि मतलब यहाँ पे तीन सेल पाया जाएगा, के, एल और एम। मतलब यहाँ पे जो सोडियम से मैग्नीशियम आपका और एल्युमिनियम, सिलिकॉन, फास्फोरस, इन सभी में क्या होगा, तीन सेल पाई जाएंगी। वहीं पे जैसे ही आप क्या पहुंचोगे पोटासियम ये वाला फोर्थ पे पहुंचोगे तो यहाँ पे एन की वैल्यू फोर हो जाएगी, मतलब कि यहाँ पे आपको फोर सेल मिलेंगे। यहाँ पे मतलब ये है कि के, एल, एम और एन आपको चार सेल मिलेंगे। वहीं पे जैसे ही आप पहुंचोगे किस पे, आपकी फिफ्थ पे, तो आपको जो है पाँच मिलेंगे, सिक्स पे सिक्स मिलेंगे, सेवन पे सेवन। और जो आप ये तो पता ही होगा आपको कि ये लास्ट वाले जो होते हैं वो यहाँ इन्हीं में इंक्लूड होते हैं, तो इसको आप मत लीजिए जैसे सात के बाद बोल दो आठ और नौ, ऐसे करके नहीं बोलना कभी भी। यहाँ पे आपके जो periods होते हैं वो वन टू आपके सेवन होते हैं, और सेवन में ये, ये बताते हैं कि वन से यदि आपका जैसे किसी पीरियड का वन है मतलब कि उसमें सिर्फ एक सेल होगा, दो मतलब कि दो सेल होंगे, तीन का तीन सेल होंगे, चार चार सेल होंगे। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये बच्चों आपके लिए। और यहाँ पे हम और आगे देखेंगे किस तरह से इलेक्ट्रॉन बढ़ने पे जो है सेल बढ़ते हैं और क्या-क्या होता है, ये सारी चीज़ें बच्चों आप आगे का टॉपिक है तो उनको भी देखेंगे। अभी के लिए सिर्फ आप इतना समझ लीजिए। अब आपको ये चीज़ समझ आ गई होगी कि मैं क्या बोलना चाह रहा था कि किस तरह से पीरियड आपके जो हैं बटे हुए होते हैं और वो किस तरह से एन की वैल्यू को बताते हैं। अब जरा आगे, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आपकी बुक में क्या क्या लिखा है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा है कि it can be readily जो है कि आपका seen that the number of element in the each period is twice the number of atomic orbitals available in the जो है energy level that is being filled. मतलब इसका क्या है कि यहाँ पे हम ये देख सकते हैं कि जो नंबर ऑफ एलिमेंट है इन ईच पीरियड में उनके पास क्या है, ट्वाइस है नंबर ऑफ एटॉमिक ऑर्बिटल। जैसे आपका मान के चलिए कि पहला वाला जो था उसके पास कितनी थी ऑर्बिटल, एक थी, क्या थी आपके पास, एस थी। लेकिन जैसे ही आप किस पे आ गए, दूसरे पे आ गए, तो वहाँ पे periods आपकी बढ़ेंगी, क्या हो जाएंगी वहाँ पे, जैसे कि, अ, periods नहीं बढ़ेंगी ऑर्बिटल बढ़ेंगी। जैसे आपका क्या हो जाएगा, दूसरे पे आओगे तो एस रहेगा, फिर आपका क्या और बढ़ जाएगा, पी बढ़ जाएगा, या फिर आपका जो टू एस है वो बढ़ जाएगा। इस तरह से क्या होता जाएगा आपका ये जो ऑर्बिटल्स हैं वो भी बढ़ते जा रही हैं। यहाँ पे देखिए यही इन्होंने लिखा है कि seen that the number of element in each period, आपके ह-, जो नंबर हैं आपके एलिमेंट के हर एक पीरियड में ट्वाइस हो रहे हैं किसके, नंबर ऑफ एटॉमिक ऑर्बिटल्स जो कि अवेलेबल है in the energy level that is जो कि बीइंग फिल्ड। और यहाँ पे आप देखोगे कि जो फर्स्ट पीरियड है जिसकी एन की वैल्यू वन है, स्टार्ट होता है किससे आपका the filling of the lowest level one S. अब ये बात आपको दिमाग में फिर से आई होगी कि हम जो है यहाँ पे अफबाऊ प्रिंसिपल का ही रूल यूज करेंगे। किसका, ये क्या बोलता है हमसे कि भाई जो भी आपकी इलेक्ट्रॉनिक जो फिलिंग होगी वो आपकी निम्न मतलब कि जो, जो आपकी लोअर एनर्जी से आपको हायर एनर्जी पे ही फिल करना है। ऐसा नहीं है कि आप क्या करिए जैसे आपके जो है वन में मतलब कि एस में फिल ना करके आप डायरेक्ट डी में फिल करने लगे इलेक्ट्रॉन, तो ऐसा कभी नहीं होता है। आपका हमेशा ही क्या होगा, लोएस्ट एनर्जी में आपका जो इलेक्ट्रॉन फिल होगा फिर हायर पे पहुंचेगा।
यहाँ पे वो ही इन्होंने लिखा है कि द फर्स्ट पीरियड जो एन के इक्वल टू जिसकी वैल्यू वन है वो स्टार्ट करेगा किससे, आपकी फिलिंग ऑफ जो है लोएस्ट लेवल जो कि हमारा वन एस है, जिसके पास सबसे कम एनर्जी होती है। आप जो है सबसे पहले इलेक्ट्रॉन इसमें ही फिल करोगे या फिर इसमें ही फिल होते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, लोएस्ट एनर्जी वन एस में होगा and therefore has a two elements जो कि हाइड्रोजन और आपके हीलियम है। आप जानते हो फर्स्ट पीरियड में जो है आपके सिर्फ दो एलिमेंट हैं जो कि हाइड्रोजन है और हीलियम है, जिनके पास क्या होता है एक सेल होता है। एक सेल कौन सा होगा जिनके पास क्या होगा, उसमें ऑर्बिटल जो होगी आपकी एस होगी, और एस ऑर्बिटल में आप जानते हो ज़्यादा से ज़्यादा क्या होता है, दो इलेक्ट्रॉन होता है। तो क्या करेगा, हाइड्रोजन जो रहेगा आपका वो एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा और वहीं पे जो हीलियम रहेगा वो दो इलेक्ट्रॉन ले लेगा, जिसलिए वो हाइड्रोजन का जो कॉन्फ़िगरेशन बनेगा इलेक्ट्रॉनिक वो वन एस वन बन जाएगा और हीलियम का जो है वन एस टू बन जाएगा। बहुत आसान है ये। अब देखिए आगे बढ़ते हैं हम, और जब आपका व्हेन द फर्स्ट shell जो है हमारा के कंप्लीटेड हो जाएगा तो जो सेकंड पीरियड रहेगा जिसकी वैल्यू हमारे एन की वैल्यू टू है, वहाँ से क्या होगा स्टार्ट होगा। जैसे लिथियम है, अब लिथियम में आप जानते हो दो सेल होते हैं, दो में क्या होगा, एक में तो एस रहेगा, अब दूसरे में हम देखते हैं क्या रहेगा। तो यहाँ पे क्या होगा कि स्टार्ट विद जो है लिथियम एंड द थर्ड जो इलेक्ट्रॉन रहेगा उसका एंटर करेगा टू एस में। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, आपको मैं आपको बताता हूँ ये क्या हो रहा है। यहाँ पे देखिए आपने क्या किया, ये देखिए लिथियम का मैंने आपका एटम बनाया, ये आपका रहा न्यूक्लियस, ये पहली सेल हो गई, ये आपकी दूसरी सेल हो गई उसकी। आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा कि पहली सेल में क्या होगा, उसके जो है फर्स्ट एस आपका जो है, ऐसे इससे थोड़ा लिखते नहीं बनता बच्चों सही से, तो फर्स्ट एस आपका टू भरा गया, वहीं पे आप दूसरे पे पहुंचे तो दूसरे में आपका क्या होगा टू एस आपका वन का कॉन्फ़िगरेशन हो गया। तो वन एस में क्या हुआ आपका जो है दोनों इलेक्ट्रॉन भरा गए, उसके पास तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसके कारण एक कहाँ चला गया इसका टू एस वन में चला गया। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। और यहाँ पे आपको मैं इस तरह से लिख के बता देता हूँ कि वन एस आपका ये टू का कॉन्फ़िगरेशन हो गया और यहाँ पे फिर आपका जो टू एस आपका फिर वन का कॉन्फ़िगरेशन हो गया। बहुत सरल चीज़ है ये। तो लिथियम जो रहता है उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इस तरह से रहता है कि वन एस टू और टू एस वन। अब मैं आपको थोड़ा आगे ले चलता हूँ और थोड़ा और समझाता हूँ कि किस तरह से आपकी जो है एनसीईआरटी बुक ने इसको एक्सप्लेन किया है। अब देखिए आगे क्या लिखा है। अब यहाँ पे लिखा है कि जो आपका क्या होगा कि लिथियम और जो थर्ड इलेक्ट्रॉन एंटर कर जाएगा उसका किसमें टू एस ऑर्बिटल में, आप इसको समझ चुके हैं। और द नेक्स्ट एलिमेंट जो रहेगा जिससे बेरिलियम है उसमें चार इलेक्ट्रॉन होते हैं और इसके कारण क्या होगा and has the electronic configuration उसके पास क्या हो जाएगा one S two two S two. वहाँ पे क्या होगा कि जो उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन रहेगा वो वन एस टू और टू एस टू हो जाएगा, मतलब कि इसका एस भी फुल हो गया और जो टू एस है वो भी फुल, फुल हो गया, मतलब फिल से फुल हो गया <laughs> जो भी है। और starting the from the next element boron, अब बोरोन के पास कितने होते हैं, पांच इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसके कारण वहां पे जो रहेगा फिर टू पी आ जाएगा, मतलब कि उसके पास जो है ऑर्बिटल क्या हो जाएगी, जो है एस अब जब उसकी फिल हो गई तो अब जो है क्या यूज़ करेगा, वो पी वाली ऑर्बिटल को यूज़ करेगा, मतलब कि वो है जो वन एस टू का कॉन्फ़िगरेशन भी करेगा, टू एस टू का भी कॉन्फ़िगरेशन करेगा, कौन, बोरोन, और आपका जो है वो टू पी में एक इलेक्ट्रॉन डाल के क्या कर लेगा, वो आपका एक इलेक्ट्रॉन और उसमें डाल लेगा, है ना, क्योंकि उसके पास पाँच है तो पाँच उस वो कैसे करेगा भाई, वो जो है आपका दो इसमें डाल देगा आपके वन एस टू और टू एस टू में, और फिर आपका क्या कर देगा यहाँ पे वो टू पी वन में डाल देगा, और आर फिल्ड विथ इलेक्ट्रॉन। और जब आपका क्या हो, जब आपका जो है L shell is a completed हो जाए तो आप बारी आती किसकी, नियोन की। अब नियोन जो है आपका क्या हो जाएगा कि उसमें टू एस टू और टू पी सिक्स का कॉन्फ़िगरेशन होगा, समझे इस बात को। उसमें क्या होगा आपका, देखिए दो दो चार और यहाँ पे छः, मतलब कि दस, मतलब कि आपका यहाँ से आपका दस इलेक्ट्रॉन इसमें भर जाएंगे, जो कि आपका कहाँ पे लास्ट में होता है बिल्कुल, है ना। आपने देखा होगा कि जो आपकी पीरियडिक टेबल में जो लास्ट में एलिमेंट दिए हुए होते हैं, जो कि एटीन ग्रुप में दिए हुए होते हैं, वो बहुत ही क्या होते हैं, स्टेबल होते हैं, है ना। उनके पास जो है सबसे कम एनर्जी होती है और वो क्या करते हैं, नोबल गैस का कॉन्फ़िगरेशन करते हैं, और वो जो नेचर रहता है उनका इनर्ट नेचर रहता है। वहाँ पे क्या होता है कि देखिए इसके जो है दोनों मतलब कि वन एस टू भी भरा, टू एस टू भी भरा और टू पी सिक्स भी कंप्लीट है, मतलब यहाँ पे पी भी कंप्लीट, एस भी कंप्लीट, और आपका जो है इस तरह से ये क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का फुल होने के कारण ये इनर्ट नेचर बताते हैं। तो यहाँ पे क्या हुआ, जो हमारे जो सेकंड पे पहुंचे हम, जो सेकंड पीरियड है उसमें जो सेकंड पीरियड का लास्ट एलिमेंट है आपका नियोन है। नियोन में जो है टू एस टू और टू पी सिक्स है। मैंने पूरा बता दिया बच्चों क्या मैं आपसे बोलना चाह रहा हूँ, और आपको साइड में एक मैं क्या बताऊंगा, पीरियडिक टेबल भी बता रहा हूँ, उससे आपको दिख रहा होगा। और यहाँ पे क्या होगा कि दस there are eight element in the second period, और पूरी आपकी जो सेकंड आपकी क्या है पीरियड्स है उसमें एट एलिमेंट है। कहाँ से लेके है, पहला लिथियम, बो, बेरिलियम, बोरोन, और इस तरह से आपका आगे बढ़ते जाएगा कहाँ तक, नियोन तक, और आपको एट एलिमेंट मिलेंगे। और जो थर्ड पीरियड रहेगी जिसकी एन की वैल्यू थ्री रहेगी, बिगिन होगी कहाँ से, सोडियम से, एंड द एडेड इलेक्ट्रॉन जो होंगे एंटर कहाँ करेंगे, थ्री एस में करेंगे। एक बात चीज़ समझ लो, बहुत अच्छी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या है वो, देखो अभी तक आपने क्या देख रहे थे भाई कि जैसे आपका जो है क्या हो रहा था, पहली पीरियड थी आप क्या कर रहे थे, फर्स्ट एस कर रहे थे। जैसे ही आप किस पे पहुंचे, आप जो है सेकंड पीरियड पे पहुंचे, आपने देखा कि भाई वहां पे क्या आ गया, टू पी का कॉन्फ़िगरेशन आ गया, मतलब कि फर्स्ट एस और जो है टू एस कंप्लीट हुआ और टू पी कॉन्फ़िगरेशन आ गया। जैसे ही आप किस पे पहुंचे, आपकी थर्ड पे पहुंचे, तो आपने देखा होगा कि वहां पे आपका थ्री लगने लगा, मतलब कि थ्री एस लगने लगा। ये देखिए कितना बहुत ही शानदार आपको देखने को मिल रहा है, पहले में फर्स्ट, दूसरे में टू और तीसरे में थ्री। यहाँ पे ये जो है आपको क्या बताता है, मैंने आपको एक बार बता भी चुका हूँ। ये जो नंबर आपको दिख रहा होता है किसी भी ऑर्बिटल के आगे, वो बताता है उसकी क्या एन की वैल्यू क्या है। यहाँ पे एन की वैल्यू मतलब यहाँ पे कितनी थ्री, मतलब कि थ्री सेल में, मतलब कि थर्ड सेल में जो है आपका जो एस ऑर्बिटल है उसमें इलेक्ट्रॉन फिल कर रहे हैं अब हम।
ये आपको मैं इसलिए बता देता हूँ कि अब मैं जानता हूँ बच्चों की क्या होता है, कन्फ्यूजन आने लगती है, यार हम ये क्या कर रहे हैं, किसमें क्या डाल रहे हैं, तो इसलिए मैंने आपको बता दिया कि थर्ड जो हमारा पीरियड है, थर्ड पीरियड का मतलब है कि हम जो है आप थर्ड सेल में इलेक्ट्रॉन फिल कर रहे हैं, और थर्ड जो हमारा जो सेल है उसमें क्या हो रहा है, एस में फिल करा हमने। देखिए क्या कि बिगिन विद किससे होगा, सोडियम से होगा, जिसके पास की तीन सेल होती हैं, एंड एडेड इलेक्ट्रॉन इंटर जो कहाँ से होगा आपका थ्री एस से हम फिल करना शुरू करेंगे और सक्सेसिव इसी तरह से फिलिंग करते जाएंगे थ्री एस में, थ्री पी में ऑर्बिटल, और give rise to the third period जो होंगे आपका, वहाँ पे भी आपके कितने एलिमेंट होते हैं, एट एलिमेंट होते हैं, जो कि सोडियम से लेके आपका आर्गोन तक चलता है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। और ये आपको पीरियोडिक टेबल, आप पहले क्या करिए, हाथ में पीरियोडिक टेबल लेके बैठिए और मिलाते जाइए मैं क्या क्या बोल रहा हूँ। देखिए सोडियम से कहाँ तक, आर्गोन तक एट एलिमेंट होते हैं, इनके पास जो है तीन सेल होते हैं, तीन सेल में आपका थ्री एस और थ्री पी का कॉन्फ़िगरेशन बनता है, जिसमें कि यदि आपका देखो जैसे ही थ्री एस कंप्लीट होगा आप कैसे पहुंच जाओगे, थ्री एस जो है आपका जो है किसमें पी में मतलब इलेक्ट्रॉन फिल करने लगोगे। तो बहुत आसान है ये, आपको देख के समझ आ रहा होगा। और जो फोर्थ यदि हम पहुंच जाएं कि फोर्थ पीरियड में आपकी जिसकी एन की वैल्यू फोर है, वहाँ पे क्या होगा, स्टार्ट द पोटासियम से स्टार्ट होगा एंड एडेड इलेक्ट्रॉन फिलअप जो किससे फोर एस में भराना शुरू होंगे, है ना, फोर। यहाँ पे अब देखिए क्या हो रहा है, यहाँ पे हमने क्या किया, एंड जो एडेड इलेक्ट्रॉन करी है हमने फिल अब जो है कहाँ से आपके फिलअप द जो है फोर एस ऑर्बिटल, और अब यहाँ पे जब आप जो है फोर पी पे पहुंच जाओगे तो क्या होगा, आप जो है क्या होगे, फोर एस को जब फिल कर दोगे तो आप फोर पी में से जो है क्या चुनोगे, आप सोचिए। अब आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप जो है किस में फिल करिए, आपने क्या फिल कर दिया जो है फोर एस को कंप्लीट फिल कर दिया है यहाँ पे, तो अब यहाँ से आपको फोर एस को कंप्लीट फिल करने के बाद आपके पास ऑप्शन है कि आप फोर पी में इलेक्ट्रॉन फिल करोगे या फिर आप फोर डी में इलेक्ट्रॉन फिल करोगे। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो बच्चों यहाँ से हम क्या करें, फोर एस मतलब कि जो है इसको थोड़ा हटाता हूँ मैं, मैंने गलत लिख दिया, हाँ ये जो है अभी, हाँ ये, हाँ अब देखिए फोर पी में फिल करोगे या फिर थ्री डी में फिल करोगे भैया, तो यहाँ पे, यहाँ पे लिखा है इन्होंने कि you may note that before filling four P orbital हम जो फिल करते हैं वो क्या कर देते हैं, थ्री डी को फिल करते हैं, एनर्जेटिकल फेवर होता है और and become across the so called जो हमारी वहाँ से ट्रांजिशन सीरीज शुरू हो जाती है, थ्री डी सीरीज शुरू, शुरू हो जाती है आपकी एलिमेंट की। और इट, और दिस स्टार्ट क्या करता है वहाँ से फ्रॉम स्कैंडियम से स्टार्ट होता है जिसकी जेड की वैल्यू ट्वेंटी वन होती है और which has the electronic configuration three D one four S two. देखिए हमने क्या किया है यहाँ पे जो फोर एस टू को कंप्लीट करने के बाद हम जो है फोर पी पे नहीं पहुंचे, हम कहाँ पहुंचे हैं थ्री डी वन पे। आपके मन में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि हम अभी तक क्या करते आ रहे थे कि जो हम क्या करते आ रहे थे थ्री एस के बाद हम थ्री पी पे आ रहे थे, या जो हम फर्स्ट जो हमारी टू एस के बाद टू पी पे आ रहे थे, लेकिन यहाँ पे वो सीक्वेंस नहीं चलेगा। यहाँ पे हम जैसे ही आपका जो है फोर एस टू कंप्लीट होगा, हम थ्री डी में भरेंगे इलेक्ट्रॉन, और three D one, three D two, three D आपका इस तरह से चलता जाएगा। और ये कहाँ तक चलेगा आपका, जिंक तक चलेगा। स्कैंडियम से आप भरना शुरू करोगे और आप जिंक तक पहुँचोगे। अब मैं आपको ये बच्चों आपकी एनसीईआरटी से ही आपको जो है पीरियोडिक टेबल से एक्सप्लेन करता हूँ। ये बात मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, ये देखिए यहाँ पे इन्होंने सब दिया है। देखिए मैं क्या कहना चाह रहा था वो बात को मैं अभी आपसे एक्सप्लेन करता हूँ। ये देखिए, ये थोड़ा जूम हो जा भाई, ये लीजिए, है ना। अब देखो यहाँ से, तो मैं ये बोलना चाह रहा था कि यहाँ तक जो है आपका माजरा चला, बिल्कुल सही चला है ना। आपने क्या किया, फोर एस तक भर दिया, कोई बात नहीं। लेकिन लेकिन जैसे ही आप क्या हुए इस वाली फोर्थ पीरियड में, जैसे ही आपने एंटर किया किसमें, यहाँ पे, तो यहाँ से आपका जो ट्वेंटी वन से लेके आपका कहाँ तक जाएगा, ये आपका यहाँ थर्टी तक जो है आपको किसको फिल करना है, आपकी थ्री डी को फिल करना है बच्चों। यहाँ पे आपका थ्री डी पहले फिल होगा। यहाँ पे देखिए three D one four S two, three D two four S two, three D three four S two, three D five four S one और three D five four S two और three D six four S two. बोलते जाओ कहाँ तक आपका three D ten four S two तक। देखिए जिंक तक आपने फिल किया, फिर आप किस पे आ गए भाई, थर्टी वन से लेके कहाँ तक आपके थर्टी सिक्स तक। फिर आपने किसको फिल करना शुरू कर दिया, फोर पी को। देखिए कितना मजेदार है ये। आपने जो है किसको फोर, जो है आपकी फोर पी को नहीं किया, आपने पहले थ्री डी को फिल कर दिया, फिर आप किस पे आ गए, फोर पी पे आ गए। मतलब कि आपने किसको फिल करना शुरू कर दिया, four S two four P जो है आपका वन, फिर four S two four P two, four S two आपका फोर पी थ्री, इस तरह से आप फिल करते आ गए। ये आपका जो है ये फोर्थ जो है आपका ये फोर्थ पीरियड है, मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक आपका कहाँ तक है आपका ये पोटासियम से लेके क्रिप्टन तक ये फोर्थ पीरियड है पूरा, जिसमें कि इन सभी में जो है चार सेल पाए जाएंगे। और, और एक और बात क्या है कि यहाँ पे थोड़ा सा एक्सेप्शनल केस है कि आप पोटासियम से कैल्शियम तक तो जो है फोर एस में भरोगे, लेकिन जैसे ही आप आगे पहुंचोगे तो आप जो है थ्री जो आपकी फोर पी है उसको ना चुन के आप थ्री डी में भरना शुरू करोगे, और उसके बाद जैसे ही आप जो है किस में पहुंचोगे, थर्टी वन से थर्टी सिक्स तक आप जो है जो आपकी पी वाला कॉन्फ़िगरेशन है वो चलना शुरू हो जाएगा, फोर पी में भरना शुरू कर दोगे। ये ऐसे ही आपका सभी में चलेगा। यहाँ पे क्या हो रहा है आपका कि जो है स्कैंडियम से यहाँ तक आप चलोगे, और अब यहाँ पे देखिए मैं आपको ये बता रहा था कि इसी तरीके से आपकी एनसीईआरटी में सब कुछ बताया। मैं आपको शॉर्ट में ब्रीफ में बता देता हूँ कि जैसे आप फाइव में पहुँचोगे, फाइव में क्या होगा, देखिए यहाँ से आपका five S one five S two चलेगा, फिर आप क्या किसको प्रेफर करोगे, फोर डी वन को, मतलब कि आप फोर डी वन में आप फिल करना शुरू करोगे, ना कि किसमें, फाइव पी में। यही मैं आपको बताना चाह रहा था कि आप फाइव पी में नहीं जाओगे और आप किसमें फोर, जो आपकी फोर डी रहेगी उसमें फिल करोगे इलेक्ट्रॉन। इसी तरह सब में चलेगा। यहाँ पे आप देखोगे कि जो फिफ्टी सेवन से लेके जो हमारा है कि वहाँ पे लेंथेनॉइड का जो शुरू हो जाएगा, है ना। इसमें क्या होगा आपका कि जो है आप एफ वालों में फिल करना शुरू कर दोगे। तो यही सब आप बच्चों आपकी एनसीईआरटी में लिखा है, मैं आपको उससे भी बता देता हूँ क्या क्या उन्होंने लिखा है।
देखिए यहाँ पे आपका क्या लिखा है उन्होंने कि जो ट्रांजिशन सीरीज आपकी शुरू हो जाती हैं, तो यहाँ से आपका क्या होता है, फोर डी वालों में ट्रांजिशन बोलते हैं। अच्छा मैं ये आपको एक्सप्लेन करना भूल गया, ट्रांजिशन क्या होता है। ट्रांजिशन मतलब यही है कि आप जो है एस से किस पे आ रहे हो, डायरेक्ट जो है आप डी पे आ रहे हो, है ना, ट्रांजिशन होके आ रहे हो। आपने क्या किया, डी को फिल शुरू करना कर दिया, ना कि पी को। तो आप क्या हो गया यहाँ पे ट्रांजिशन सीरीज स्टार्ट हो गई आपकी, बस यही है आपका, जो कि एथरियम से जो कि आपका यहाँ पे लिखा है एटा एथरियम तक चलती है। जेड जो कि हमारा थर्टी नाइन यहाँ पे है, अ, मतलब कि थर्टी नाइन तक इसकी जो है वैल्यू रहती है। एथरियम आप जो है इसको फिल वगैरह करते हो, आपकी जो है कहाँ ट्रांजिशन सीरीज रहती है आपकी, कहाँ से कहाँ तक, स्कैंडियम से लेके एथरियम तक चलती हैं। दिस पीरियड एंड एट जो है जेनन पे होती हैं और विद द फिलिंग अप जो है फाइव पी को जब हम फिल कर देते हैं तो वहाँ पे आपकी ट्रांजिशन सीरीज है वो खत्म हो जाती है। और जो सिक्स्थ पीरियड जो रहता है एन इक्वल टू जिसकी वैल्यू सिक्स है, वहाँ पे क्या हो रहा है, आपके छः जो है सेल्स होंगे, मतलब कि एक एटम में आपके जो है आपको सेल्स जो है छः सेल्स मिलेंगे, जिसमें कंटेन होगा क्या थर्टी टू एलिमेंट्स एंड जो कि सक्सेसिव इलेक्ट्रॉन इंटर जो कि six S, four S, five D, six P orbital इस तरह से होगा। और in the outer filling up जो है आपका four F orbital begin with जो है सीरियम से होगा। मतलब क्या है इसका कि जो हम इलेक्ट्रॉन को फिल करना शुरू करेंगे वो सीरियम से करेंगे, मतलब कि जो फोर एफ में होगा वो सीरियम से स्टार्ट होगा जिसका एटॉमिक नंबर फिफ्टी एट है, एंड एट एट जो है ल्यूटेटियम जिसका एटॉमिक नंबर सेवेंटी वन है। टू गिव जो है क्या फोर एफ इनर ट्रांजिशन। अब देखो जो डी वाले थे उनको हम बोल रहे थे ट्रांजिशन सीरीज, लेकिन अब जो फोर एफ वाले उनको बोलेंगे हम इनर ट्रांजिशन सीरीज। अब इनको इनर क्यों बोला जाता है, क्योंकि यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन को फिलिंग या फिर जो कि इसका निकलना जो भी होता है वो इनर वालों में होता है। मतलब कि आप इसको समझिए जरा कि आपका मान लीजिए इस तरह से ये क्या है, पूरा एक एटम का स्ट्रक्चर है, ये वाला आपका ये इस तरह से है ना। अब मैं आपको पूरे सेल से नहीं बता रहा हूँ, बस आपको एक्सप्लेन करने के लिए दो सेल बना के बता रहा हूँ, तीन सेल। ये देखिए मान लीजिए यहाँ पे आपका क्या है फोर एस है और यहाँ पे आपका क्या है फाइव एस है, मतलब कि फाइव डी है। तो आप देखोगे कि हम जो फाइव डी को क्या नहीं कर रहे हैं, मतलब कि इसमें फाइव डी को नहीं ले रहे हैं, लेकिन हम क्या कर रहे हैं फोर एफ को कर रहे हैं भाई। मतलब फोर एफ में से इलेक्ट्रॉन देंगे लेंगे तो ये क्या हुआ, एक इनर से नहीं हुआ क्या? आपने फाइव डी में से इलेक्ट्रॉन मतलब फिल नहीं किए, जो भी नहीं किया, और आप किस पे जो है आप किस पे मतलब इसको फिल करने के बाद जो है आप जो है इनर वाले को फिल कर रहे हो, फोर एफ को फिल कर रहे हो, इसलिए इसको इनर ट्रांजिशन सीरीज कहा जाता है। तो इसका यही रीजन है इसके पीछे का। और आप जो है इसको आगे चल के ट्वेल्थ में आपकी बहुत अच्छे से पढ़ोगे कि इनर ट्रांजिशन सीरीज क्या है और ट्रांजिशन सीरीज क्या होती है, ये सब कुछ। तो ये तो बच्चों आपके लिए बस एक बेस क्रिएट करने के लिए था कि भाई ये हम क्या पढ़ना चाह रहे हैं और क्या हमारे लिए आगे इसका यूज़ होगा। अब देखिए जो सेवेंथ आपकी होगी इसमें आपका सेवन जो है सेल पाए जाएंगे, और आप जानते हो उसमें लेंथेनॉइड एक्टिनॉइड वाले वो जो भी पाए जाते हैं, इसके कारण से यहाँ पे क्या होता है Seven S five F F होगा six D seven P orbital and include most of जो है man made radio active element पाए जाते हैं इसमें। और this period will end at जो है एलिमेंट विथ एटॉमिक नंबर जिसका वन एट्टीन होता है और which would belong to the noble gas family से बिलोंग करता है जो कि वन एट्टीन होता है। फिलिंग अप जो है क्या फाइव ऑर्बिटल आफ्टर जो एक्टिनियम है जिसका जेड की वैल्यू एट्टी नाइन है, हमको क्या मिलता है, गिव मिलता है आपका फाइव एफ इनर ट्रांजिशन मिलता है। वो था फोर एफ, ये था आपका फाइव एफ इनर ट्रांजिशन। बहुत आसान है, कुछ भी कठिन नहीं है, आपको एक प्रॉब्लम करा दूंगा फिर आपको सब समझ आएगा। नोन ऐसा एक्टिनोड सीरीज कहा जाता है, जो फोर एफ वाली जो रहती है and the five F inner transition series of element are a place separately in the जो है पीरियडिक टेबल में टू मेंटेन स्ट्रक्चर। अब देखिए हमको क्वेश्चन यही आता है कि हमने जो है, जो हमने अभी देखा था पीरियोडिक टेबल में कि जो आपकी नीचे पे लेंथेनॉइड सीरीज जो थी आपकी और जो एफ वाली थी उनको हमने नीचे क्यों रखा था लेंथेनॉइड और एक्टिनॉइड को, इसलिए क्योंकि हमको स्ट्रक्चर मेंटेन करके चलना होता है। आप जानते हो उसमें बहुत सारे इलेक्ट्रॉन है, मतलब इलेक्ट्रॉन नहीं माफ़ कीजिएगा एलिमेंट है, और उन एलिमेंट को आप एक संग आदि जमा दोगे तो आपका जो ग्रुप का जो कन्फिग्रेशन रहेगा वो गड़बड़ा जाएगा, इसलिए उनको हमने नीचे रखा है, है ना, ग्रुप से मैच करने के लिए। और बस यही इसका कारण था। अब मैं आपको आगे बताता हूँ क्या लिखा है यहाँ पे प्रॉब्लम जो कि आपकी 3.2 है उसको करा देता हूँ। तो how would you justify the presence of a 18 element in the fifth period of a periodic table. बहुत आसान है आपका इसका आंसर। पहले आप क्वेश्चन को समझ लीजिए कि आपसे पूछा ये जा रहा है कि आप कैसे जो है जस्टिफाई करोगे कि वहाँ पे जो है प्रेजेंस है किस, कितना, मतलब कि फिफ्थ जो आपका पीरियड है उसमें 18 एलिमेंट है, ऐसा आप कैसे प्रूव करोगे भाई। बहुत आसान है, देखिए कैसे प्रूव करेंगे। मैं आपको पहले मौखिक बता देता हूँ, फिर आपको जो लिखा है वो बताऊंगा। देखिए अब यहाँ पे 18 यदि एलिमेंट है तो आप जान रहे होगे कि आपका फिफ्थ पीरियड है वहाँ पे, और फिफ्थ पीरियड है तो आप जान रहे होगे कि भाई वहाँ पे आपकी क्या होगी, वहाँ पे आपका जो है यहाँ पे देखिए 0 1 2 3, यहाँ पे आपको कितनी 4 पीरियड्स होंगी, और 4 पीरियड्स में जो हमारे जो एलिमेंट्स होंगे इन इनसे मिलके वो 18 एलिमेंट ही तो होंगे। क्यों होंगे, देखिए 0 में एस वाला होगा मतलब कि 2 इलेक्ट्रॉन, 1 में आपका पी वाला होगा मतलब कि 3 इलेक्ट्रॉन, माफ़ कीजिएगा जो है 6 इलेक्ट्रॉन, 2 वाले में आपका पी होगा, डी होगा यहाँ पे मतलब कि आपके 10 इलेक्ट्रॉन होंगे, 3 में आपका जो है एफ होगा मतलब कि यहाँ पे कितने आपके इलेक्ट्रॉन होंगे, 14 इलेक्ट्रॉन होंगे। तो आप इन्हें इलेक्ट्रॉन की कॉन्फ़िगरेशन करके जो है आसानी से बता सकते हो कि वहाँ पे 18 इलेक्ट्रॉन पाए जाएंगे। देखिए मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ कि जब आप एन की जो है वैल्यू 5 रखोगे और आप जब इसको सॉल्व वॉल्व करके निकालोगे तो आपका क्या निकलेगा 0 1 2 3, ये आपका अजीमुथल क्वांटम नंबर निकला है। और ये क्या बताता है हमको, पीरियड, माफ कीजिएगा ऑर्बिटल बताता है। जैसे 0 आया तो एस होगा, 1 आया तो पी होगा, 2 आया तो डी होगा, 3 आया तो एफ होगा। इस तरह से इसने क्या बता दिया हमको, ऑर्बिटल बता दिए। और जो ऑर्डर इन द जो है which energy of the available orbital जो हुई आपकी फोर डी फाइव एस जो है फाइव पी इंक्रीज जो होगी आपकी पहले फाइव एस में फिल करोगे, फिर फोर डी में, फिर फाइव पी में। और जो total number of orbitals available are nine होंगी वहाँ पे, है ना। अब इसको ज़रा ध्यान से सुनो, ऑर्बिटल्स कितनी होंगी, नाइन होंगी। कैसे नाइन हो रही हैं देखिए भाई, क्योंकि आप जानते हो कि इस, इस वाले में कितनी होती हैं आपकी जो हैं, आपको पता होना चाहिए कि आपका इस वाले में जो जीरो है जिसमें, उसमें कितनी होती हैं, दो, एक ऑर्बिटल होती हैं। इस वाले में कितनी होती हैं आपकी, थ्री होती हैं, है ना। इसमें जो है फाइव होती हैं, तो थ्री और ये तो कितनी हो गई आपकी जीरो वन और यहीं पे आपकी नाइन हो गई। तो जो total number of orbital available होगी आपकी नाइन होगी। और मतलब एफ वाले को हम नहीं ले रहे हैं ना यहाँ पे, देखिए कि क्यों नहीं ले रहे, फाइव एस फोर डी और अब इसी को ले रहे हैं, इसलिए यहाँ पे नाइन हो गई। और जो maximum number of electron that can be fill accommodate आपका एटीन ही होगा, और therefore eighteen element are there in the fifth period. बहुत आसान था ये। अब मैं आपको आगे बताता हूँ कि ग्रुप वाइज इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन किस तरह से किया जाता है, और ये हमारा नेक्स्ट पार्ट में होगा। हम आपको बताएंगे कि ग्रुप में वाइज हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन किस तरह से करते हैं। तो इस लेक्चर में हम इतना ही रखते हैं बच्चों, ज़्यादा हो जाएगा तो आपके दिमाग से बढ़ सकता है, इसलिए बिल्कुल रिवाइज कर लीजिए, जिससे कि आपको आगे चल के आसानी होगी। और जो भी आपको डाउट हो या कुछ भी चीज़ें समझ में आई हो तो आप हमसे पूछ सकते हो कमेंट बॉक्स में जाके। और हम जो है अब अगले लेक्चर में लेंगे ग्रुप वाइज इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, और ये आपका जो है पीरियड से तो बहुत आसान होगा। तो इस लेक्चर में इतना ही रखते हैं। All the very best.